वीडियो तो अगर आप भी 12 स्टेंडर में हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टन रहेगा विकॉज इस वीडियो में मैं आपको नवनी 21 का जो रिवीव है वो देने वाला हो और आपको डीटल में बताऊंगा कि क्या आपको इन बुक्स का जो है वो यूज करना चाहिए या फिर नहीं इन बुक्स के अंदर क्या content होता है वो भी हम देखेंगे and सबसे important guys मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन बुक्स का यूज करके आप कितना percentage तक जो score है वो कर सकते हो तो वीडियो पूरा इंटर देखते रही है थाकि आपको ये सारी जो valuable information है वो मिल जाए तो मेरे पास guys अभी कुल मिला के चार 21 available है 12th की and इन में से एक बुक का example देखे मैं आपको सारी चीज़े समझाओंगा जैसे कैसा structure है कौन सी चीज़े या पर दी हुई है और क्या ये आपके लिए helpful रहेगी या फिर नहीं तो physics subject का example लेके guys मैं आपको सारी जो चीज़े वो समझाता हूँ तो बुक जो है वो आपको कुछ इस तरीके से जो है वो दीखेगी तोटल 100 का weightage रहेगा ठीक है फिर या पर आपको कोशन पेपर का जो pattern है वो बताया हुआ है जैसे कोशन पेपर में आपके जो है वो पहले तो multiple choice question रहेंगे 10 mark के लिए फिर very short answers रहते हैं जो कि छोटे answers हमें लिखना पड़ता है वो रहेंगे 8 marks के लिए with option कितने marks रहेंगे वो पी आपे जो है वो right hand side पर दिया हुआ है फिर आपका फिर b section में short answer questions रहेंगे जिनका 16 marks जो है वो total रहेगा और option के साथ 24 रहेगा ऐसे आपे information दी हुई है फिर और short answer है और long answer questions के बारे में जो information है वो दी है तो total आपका 70 marks रहेंगे जो आपको solve करना ह 98 marks का with option पूरा जो paper है वो आपका रहेगा तो ऐसी आपे information दी हुई है और नवनित में कहीं जो भी information दी है almost यह मतलब valid रहती है सारी चीज़ जो है वो सही रहती है कोई भी आपे जो flaws वगरे वो बहुत ही कम रहते है ठीक है तो आप इसके उपर trust कर सकते हो फिर आपको next page पे कौनसे chapter जो ज़्यादा important है कि इसका जो weightage हो कम है और इससे आप यह भी analysis कर सकते हो कि जो long answer question है जो कि सबसे end वाला paper में वो questions जो है वो कौनसे chapter से आ सकते है ठीक है because जिस chapter का weight is ज़्यादा रहेगा maximum chances रहेंगे कि वहां से जो long answer questions है वो आए ठीक है तो वो information आप यहां से जो तो content वाला section यहां पर तीन section में जो है वो divide किया हुए है पहला section है यहां पर model question paper यह content का meaning ही है कि इस book में क्या क्या चीज़े दी वही है ठीक है तो पहले section में model question paper तो model question paper में जैसे आपका board का question paper set होगा उसी तरीके का guys यहां पर question paper है वो दिया हुआ है with answers ताकि आपको एक idea है कि आपका physics का या फिर बाकी subject का overall जो paper है वो कैसे set होगा and कैसे वापे marks distribution रहेगा ठीक है तो इससे आपको एक अच्छा आइडिया आजाएगा paper के ऊपर फिर second section है guys जो कि हमारे लिए important है because यहाँ सी हमें अपनी सारी जो preparation है वो करेंगे जो कि most likely question sets ठीक है तो यहाँ पर आपको different different questions की आपकी सारी जो practice है वो हो जाएगी फिर very short answer की practice हो जाएगी definition laws and theory explanation ऐसे सारे जो topics है वो दिये हुए है जिससे हर एक chapter का आपका पूरा जो practice है वो हो जाएगा ठीक है and फिर है यहाँ पर section 3 जो कि है board question paper तो यहाँ पर question paper भी मिल जाएगा साथी में answers के लिए QR code मिलेगा उस से पहले हैं हमारा model question paper जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर सारी जो चीज है general instructions वो दी हुई है and फिर हमारा section A जो है वो start हो जाता है जिसमें 10 mark का हमारा section A है MCQ वाला जिसमें 10 MCQ आपको पूच जाएंगे तो यह सारे MCQ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे with answers ठीक है जो model question paper है उसके question भी आपको मिल जाएंगी साती में यहाँ जो answers है वो भी दी हुए है जो कि एक अच्छी बात है फिर है guys यहाँ पर answer the following question जो कि short answers रहेंगे 8 marks के लिए आता है तो यहाँ पर भी definition type के जो question से वो पूचे गया है एडिंग के जो answers है वो भी आपर जो है वो दी मतलब any 8 question जो है वो आपको solve करना पड़ता है 16 marks आपको यहाँ से जो है वो मिल सकते है total तो यहाँ भी जो questions है वो अच्छे set के गया है साती में जो answers की quality है वो भी अच्छी है properly guys यहाँ जो diagram है वो बनाया है and सबसे important चीज़ गाई मुझे यहाँ यह लगी कि जो बड़े answers है तो आपे जब यहाँ पर answers लिखे तो यह भी बताया है कि यह चीज अगर आप लिखोगे तो यहाँ पर आपको half mark मिलेगा formula लिखोगे तो half mark मिल जाएगा पूरा answer आप निकालोगे तो half mark मिल जाएगा ठीक है मतलब structure वाइस चीज़े बताई गई है कि अगर आप इस structure में च question set 1 से सारी जो चीज है वो start होती है तो पहला set है हमारा यहाँ पर multiple choice question का तो जितने भी chapters है guys उन सभी के multiple choice questions है वो यहाँ पर दिये हुए है तो अगर guys आप एक strategy बनाते हो सबोज एक मैना बागी है exam mission को तो हर दिन guys अगर आप एक chapter का भी पूरा जो mcqs है वो solve करते हो तो आ practice अच्छी खासी हो जाएगी फिर इसके बाद guys आपको very short answers मिल जाएंगे यह भी अच्छी तरीके से आपर जो है वो set किये हुए है and जो chapter है उस chapters में से जितने भी important short answer questions होंगे वो सारे आपको जो है वो मिल जाएंगे इसके अलावा जो repeated questions है वो भी mostly आपर रहते है and जो paper में पूछे जाते हैं तो कुछ जो paper में पूछे गए questions है वो भी आपको जो है वो देखने को मिल जाएंगे जिसके बाजो में mark किया होता है guys कि 2022 में आया था 21 में आया था तो ऐसे सारी चीज़े भी जो है वो आपको यह आपको देखने को मिल जाएगी फिर यह आपे definitions, laws and theories, explanation, derivation, फिर distinguish between experiments and diagram, solve problems, solve problems too यह सारी जो चीज़े है वो मिल जाएगी और सभी का कुछ जो content है वो मुझे तो बहुत अच्छा लगा और यहापे जो answers दिये हुए वो भी एकदम up to mark है ऐसा नहीं कि छोटा question है बट answer बहुत बढ़ा दिया हुआ है जितना पूचा गया है उतना ही board question paper के जो questions है वही दिये हुए है अगर आपको answer चाहिए होगे तो यहापे back end side पे एक QR code है वो मिल जाएगा उसे scan करोगे तो आपको इनके जो answers है वो भी मिल जाएंगे तो overall guys जो book का structure है वो मुझे तो बहुत अच्छा लगा and बहुत सारी जो चीज़े वो बहुत अच्छी जो है वो काम कर सकती है especially यहाँ से आप जो चीज़े वो read out तो करी सकते हो साथी में जो question answer के format में चीज़े दिये हुए है इससे guys जो preparation है वो भी जल्दी होता है और हमें एक confidence भी रहता है कि आर इस unit से मेरे इस chapter से मेरे इतने इतने जो questions है वो हो चुक है और उनको मैं जो है अच्छी तरीके से answer भी कर पाऊंगा तो overall guys एक बहुत ही अच्छा product है इन्हें आप जो है वो जरूर ले सकते हो और इससे आपकी जरूर जो है वो help हो सकती है ठीक है इसके अलावा काफी चारे students के यह भी doubt होते है कि क्या बस हमें 21 ही जो है वो पूरी तरीके से refer करना चाहि तो देखो जितना मुझे पता है जब मैं भी 12 में था तो मैंने भी guys book plus 21 का reference है वो लिया था because book में जो information दी होती है या फिर college में अगर आप जाते हो फिर वह आप सारी चीज़े पढ़ाई जाती है तो अगर आप book से पहले पढ़ लेते हो एक बार पूरा chapter and समझ लेते हो ची topic मैंने वहाँ पर पढ़ा था but उसके उपर किस टाइप से आप पर question जो है वो पूचा गया है वह आपको 21 से जो है वह ज्यादा better way में समझ में आएगा and उस question के लिए कितना lines लेकना चाहिए वह आपको यहाँ से जो idea है वह आ जाएगा तो 21 आपके लिए बहुत ही अच्छ जो है वह समझ में आएगी इसके अलावा question ऐसे भी होंगे जो बस 21 ही लेना चाहेंगे 21 का ही preference लेना चाहेंगे तो इनका भी आप reference लेके पूरी पढ़ाई जो है वह कर सकते हो अगर देखो आप इस book को पूरी तरीके से मतलब A to Z पूरी पढ़ लेता हो तो almost आपको बहुत अच्छे जो marks वगेर है वो मिल जाएंगे because यहाँ पे भी नवनित या फिर जो भी मतलब इने बनाते है वो भी try करते कि max से max जो चीज है वो cover हो जाए book में ही ताकि जो भी question आए वो 21 से ही आए ऐसा उनका जो motive है वो रहता है तो मैं तो बोलूँगा कि अगर आप इन books को प स्कोर करना is not compulsory अगर आप 80s के भी range में आ जाते हो तो बहुत ही अच्छा जो score है वो आपके लिए रहेगा 10th में स्कोर करना थोड़ा जो है वो simple हो जाता है as compared to 12 12 में सबसे बहुत हो जो syllabus है वो भी काफी vast होता है साथी में जो books है वो भी अच्छी बड़ी होती है उसमें स्कोर करते हैं तो अगर आप 75 के उपर है तो आपको कोई बी जो प्रावलम है वो नहीं आएगा जिन भी स्कोर का 60 अब परसेंटेज रहता है इंजिनेरिंग या फिर उसके बाद 12 में तो वो सभी companies के लिए जो है वो almost eligible हो जाते है तो 75 एक बहुत ही decent score अगर इसके उपर आपको percentage मिलते है तो जरूर आपके लिए आने वाला जो भी समय रहेगा जो भी आपकी learning phase रहेगा वो बहुत ही अच्छे तरीके से जो है वो आपके लिए जाएगा और इन बुक्स क करोंगा कि इन बुक्स का आप जो यूज है वो जरूर कर सकते हो साती में बुक्स का भी उज कर सकते हो एक बहुत ही अच्छा result आप जो है वह इनका यूज करके निकाल सकते हो इसके लगा इन बुक्स को आप ओनलाइन या फिर offline भी बाय कर सकते हो online links मैं आपको description में दे स्कोर कर पाऊ तो ऐसा अगर कुछ होगा तो ज़रू कमेंट में बताना मैं डीटेल में सब्जेक्ट वाइस आपके लिए जो वीडियो से बना दूंगा यह भी बताऊंगा कि कौन से टॉपिक्स के ऊपर आपको पहले फोकस करना चाहिए कौन से बाद में करना चाहिए और अ कि अवर में करना चाहिए